सूर्योदय आश्रम की कमान अब भय्यू महाराज की पत्नी डॉक्टर आयुषी ने संभाल ली है। उन्होंने भय्यू महाराज के इक्यावनवें जन्म दिवस पर एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया और सूर्योदय आश्रम में उन्होंने कई बातें कही। भय्यू महाराज के जाने के बाद कई लोगों ने बहुत सी बातें की है, अच्छा भी बोला और बुरा भी। मेरा संदेश उन लोगों के लिए है जो कहते हैं कि सूर्योदय का सूर्य अब अस्त हो गया। उनके लिए मेरे पास दो पंक्तियां हैं। बुराई के डर से नेकी के हौसले पस्त नहीं होते, कुछ उसूल गम की आंधियों से ध्वस्त नहीं होते। अंधेरे लाख कोशिश कर लें सब कुछ छिपाने की, हम सूरज हैं कभी अस्त नहीं होते। कुल मिलाकर उन्होंने यह कहा कि भय्यू महाराज के इक्यावनवें जन्म दिवस पर परिवार एक हो गया है और सदगुरु दत्त पारमार्थिक ट्रस्ट की अच्छी हालत भी हो रही है। उन्होंने ट्रस्ट द्वारा संचालित गतिविधियों की जानकारी देते हुए कहा कि हम कई नई योजनाएं लागू करने जा रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि अब ट्रस्ट की कमान उनके हाथ में रहेगी और उन्होंने यह भी कहा कि मेरे पति पर मुझे गर्व है कि उन्होंने अच्छे काम किए, जिससे उनकी एक पहचान है। रोंदे हुए गले के साथ डॉक्टर आयुषी ने कहा कि मेरा आज 29 अप्रैल को मानवता और राष्ट्र सेवा के लिए काम आप सबके करने के लिए कृत संकल्प है। इस मौके पर उनकी सास कुमुदनी देवी और भय्यू महाराज की दोनों बहनें भी मौजूद थी। उन्होंने यह भी कहा कि कुहू भी मेरा सपोर्ट करेगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.